नमस्कार मेरा नम मंदीप है और आप देख रहे हैं मधिपुरासंचार डोट कम आज पप्पु यादव के गिरफतारी का दूसरा दिन है कल गिरफतारी हुई थी पटना के उनके आवास उत्री मंदीर पर वहां से उन्हें गांधी मैदन धाना ले गया था और उसके बाद प्रशासंद्वारा जो है पहले ऐसा बताया गया कि लोगड़न के उलंगन मामले में इनके उपर एफाइर है और उसके बाद फिर पताचला सामतक की 32 साल पुराना मुकदमा जो है पपु यादव पर था उनके तहट उनको प्रशासंद्वारा मधेपुरा लाए गई और रात में रातो रात जो है उन्हें वीरपूर जेल सिफ्ट कर दिया गया अब वहाँ पर जेल सिफ्ट हो जाने के बाद पपु यादव जी द्वारा एक ट्विट की गई उस ट्विट में उन्होंने लिखा वीरपूर जेल में मैं भूख हरताल पड़ हूँ ना पानी है ना वास्रूम है मेरे पाउं का ओप्रेशन हुआ था नीचे बैठ नहीं सकता कमोड भी नहीं है कोरोना मरीज की सेवा करना उनकी जान बचाया दवा माफिया हॉस्पिटल माफिया ऑक्सिजन माफिया एम्बुलेंस माफिया को बेनिकाव करने करना ही मेरा अपराद है मेरी लराई जारी है पपू यादव के ट्विटर हैंडल से ये ट्विट किया गया है उसके बाद जो है अब भी अब ऐसा माहूल बन चुका है कि लोग वापस फिर से आज परदर्सन करने में जुट चुके हैं और कई सारे लोग जो है अपने आँखों पर काला पटी बांध कर विरोध परदर्सन की हैं पपू यादव के गिरफतारी क्या और पपू यादव फिलाल भूख हरताल पर है जिस तरह से उनका ट्विट आया है उसके बाद जो है उनके समर्थकों में काफी गुसा भर चु ये इतना ही